मेरे प्यारे कला प्रेमियों और स्कूल कलेज की जितने विजार्थियों आप सभी को आटिस्ट अंकल चानेल में बहुत बहुत स्वागत है और आप लोगों को आटिस्ट अंकल की तरब से नमस्ते, सलाम और सेस्रिया का मेरे प्यारे कला प्रेमियों जैसा की आप सभी जानते हैं विश्ट्रु में अनेक भासाएं बोली जाती है लेकिन जब हम अपनी मात्रुभासा की बात करते हैं तब हमारे हुदय में अपनी मात्रुभासा की प्रती एक अलग सा लगाओ एवं प्रेम का एहसास सा हुने लगता है मेरे प्यारे कलाप्रेमियों और विद्याथियों आप लोगों को पता होगा अंतर राष्ट्रिय मात्रुभासा दीवस हर साल 21 फरवरी को मनाया जाता है यह दिन पूरी दुनिया भर में सेलिब्रेट किया जाता है युनुस्को ने 1999 को अंतर राष्ट्रिय मात्रुभासा दीवस मनाया जाने का भैसला किया था तब से लेकर हर साथ 21 फर्वरी को इसे मनाया जाता है 21 फर्वरी 1902 में धाका इन्वर्सिटी के स्टूडन्स और सामाजिक कार्जिक्रताओं ने तद कलिन पाकिस्तान सरकार की भासाई निती का विरोध किया उनका प्रदर्शन अपने मात्रु भासा की अस्तित्यों का बनाय रखने के लिए था प्रदर्शन कारियों की मांग बांगला भासा को अधिकारिक दर्जा देने थी पाकिस्तान की पुलिस प्रदर्शन कारियों को गोलिया बरसाई लेकिन विरोध नहीं रुका और अन्त में 39 फरवरी सन 1956 को पकिस्टान सरकार बंगला भासा को अधिकारिक भासा का दर्जा दे दिया भासाई अंदुलन में सहीद हुए 16 युवाओं को स्रधान जली देने के लिए इनुसको ने 1999 को जेनराल कंफरेंस से अंतराश्ट्रिय मात्रुहसा दीवस मनाने का फैसला किया और 21 फरवरी को अंतराश्ट्रिय मात्रुहसा दीवस मनाया जाने लगा तुम मेरे प्यारे कला प्रेमियो वर्ड लंग्वेज इठो नलेज के मुताबिक दुनिया भर की पीस सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासाओं में छे भारतिय भासाएं हैं के दिन यूनेस्को और यूएन एजन्सियों द्वारा दुनिया भर में भासा और कल्चर से जुड़े अलग-अलग तरह के कार्यक्रम आयोजित किये जाते हैं हर साल इस खास दिन का एक खास थीम भी होता है भारत विविधी शंस्रुती और भासा के देश रहा है साल 1961 की गणना के अनुसार भारत में 1652 भासाएं बोला जाता है लेकिन हिंदी भासा हमारे पहचान है हम देश के किसी भी कोने में चल जाए वहां हमारे राश्ट्र भासा हिंदी चलता है तो मेरे प्यारे कला प्रेमियों भारत के पुर्वराश्ट्र पती दक्तर अब्दल कलाम सहाब ने अपनी अनुभग की आधार पर कहा था मैं अच्छा वज्यानिक इसलिए बना क्योंकि मैंने गणित और विज्ञान की सिक्षा अपनी मात्रु भासा में प्राप्त की थी अब्दल कलाम सहाब जी का कहने का मदलब सिर्फ ये है कि व्यक्ति अगर अपनी सिक्षा अपनी मात्रु भासा में प्राप्त करता है तो उसके लिए उससे समझना शीखना आसान हो जाता है इसके साथ मैं अंत में ये कहना चाहूँगा आप सभी को ये जो आटिस्ट अंकल इंटरनेशनल मदर लांग्विज दे ड्रोइंग बना रहे हैं ध्यानपूर्वक देखिए और वेश से ड्रोइंग बनाने की कोशिश भी करना आप लोगों तो देखे होंगे तरे तरे की कलाकार अपना कलाकारी बतन को लेकर दिखा रहे हैं जो की जो कंसप्ट है उसी कंसप्ट के अनुसार नहीं होता है यहां रंग बेरंग दे देने से कुछ सिखने को नहीं मिलता है जो थीम होता है उसी थीम को लेकर अगर आप कोई ट्रेंग बनाएंगे तो कोई अच्छा से सिख पाएगा तो मेरे प्यारे कला प्रेमियों मेरे विद्यातियों आप सभी को अंतराष्ट्र मात्रुबहसा दिवस की बहुत-बहुत सुबकामनाय सुबकामनाय और सुबकामनाय जो लोग आटिस्ट अंकल चैनल में नए आये हैं प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करना लाइक करना और कमेंट करने का कभी भूलना मत तो आज उतनी ही धन्यबाद